हाँ तो बच्चों क्वेश्चन रहेगा आपका Chemical Kinetics से। क्वेश्चन कह रहा है analyse the given graph drawn between concentration of reactant versus time. ठीक, तो आपको concentration of reactant Y axis पे गिवन है और टाइम आपको एक्स एक्सिस पे गिवन है। आपको इसके बीच का ग्राफ आपको गिवन है, ठीक है, जो कि दिखाई दे रहा है एक्सपोनेंशियली डाउनवर्ड। ठीक है, अब एक्सपोनेंशियली डाउनवर्ड जो ग्राफ होता है वो आपका फर्स्ट ऑर्डर के लिए होता है, इसीलिए पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, predict the order of the reaction क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर। ठीक है, और इस बात का पता कैसे चलता है, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर के केस में ही अगर आप concentration of reactant versus time के बीच में रिलेशन देखें तो क्या होता है, A T is equal to A naught E की पावर माइनस के टी। ठीक है, जहाँ पर आपको समझ आता है ए नॉट क्या है, इनिशियल कंसंट्रेशन जो कि यहाँ पर है, मान लीजिए ए नॉट है। ठीक है, और एक पर्टिकुलर टाइम पर कितना कंसंट्रेशन होगा उसके बारे में एक ग्राफ बता रहा है। ठीक है, तो ये एक्सपोनेंशियली डाउनवर्ड ग्राफ होता है, आपको ये बातें समझ में आनी चाहिए। अब ये कैसे आया ये हमारा अभी कंसर्न नहीं है, चलो एक बार कर ही लेते हैं। तो आपको एक बात बताइए, ये याद है कि नहीं याद है, K is equal to two point three zero three T log A naught by A T, इतना तो याद होता ही है, है कि नहीं। तो के इज़ इक्वल टू इस लॉग को मैं एल एन लिख सकता हूँ क्या, एल एन लिख सकते हैं बिल्कुल। ठीक है, तो A naught by A T इस तरीके से हो गया ये। अच्छा, ये के टी को इधर ले जाओ, मतलब टी को उधर ले जाओ तो एल एन हो जाएगा ये ए नॉट ए टी इस तरीके से। ठीक है, अच्छा जब मैं इसका लॉग उड़ा दूंगा यहाँ से तो ये ई की पावर के टी हो जाएगा is equal to A naught by A T. ठीक है, अच्छा अगर मैं ए टी की वैल्यू लिखूँ तो क्या लिख सकता हूँ, ए नॉट बाई ई की पावर के टी। तो A T is equal to कितना हो गया, ए नॉट इंटू ई की पावर माइनस के टी। ठीक है, तो इसके हिसाब से पता नहीं चल रहा है क्या एक्सपोनेंशियल ग्राफ है, ये डाउनवर्ड जा रहा है। ठीक है, तो ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये समझना है कि ये ग्राफ फर्स्ट ऑर्डर का था। ठीक है, अगर ज़ीरो ऑर्डर का होता तो कैसा होता भैया। अच्छा एक और बात यहाँ पे नीचे वाले क्वेश्चन को भी एक बार निपटा लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा था कि theoretically can the concentration of reactant reduce to zero after infinite time, explain. Answer नहीं। ठीक है, ये कभी भी आप जो भी टी की वैल्यू यहाँ पे डालोगे, कितनी भी ज़्यादा डालोगे, उसके बावजूद भी आपको ये कुछ ना कुछ वैल्यू देगा। ठीक है, तो ये कभी ये ग्राफ टच नहीं करेगा इस एक्सिस से। ठीक है, मतलब टच करने का मतलब है कंसंट्रेशन ज़ीरो कभी होगा नहीं। अगर ये टच करता तो ऐसे करके होता, लेकिन ये ऐसा हो नहीं सकता। हाँ, लेकिन ज़ीरो ऑर्डर के लिए अगर आप देखें तो ज़ीरो ऑर्डर के केस में इस तरीके से ग्राफ जाता है। ठीक है, जहाँ पर ए टी ये रहता है, ये टाइम रहता है, उसमें ए टी का रिलेशन क्या होता है, A T is equal to क्या होता है वहाँ पर, A naught minus K T, और फर्स्ट ऑर्डर में क्या था, A T is equal to A naught E की पावर माइनस के टी। दोनों में अंतर है, ठीक है। ये लीनियर ग्राफ है ये वाला, जिसके, जिसका स्लोप आपको यहाँ पे दिया है और ये ए नोट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चीज़ें समझनी है, दोनों ग्राफ अलग हैं, ये ज़ीरो ऑर्डर के लिए है और ये आपका फर्स्ट ऑर्डर के लिए। क्लियर इतनी बातें? चलिए, थैंक यू।